Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Madhu ki Pathshala. Let's discuss the second poem of class 7, Honeycomb, the Rebel. पहले हम explanation करेंगे, उसके बाद इसके key points करेंगे। क्या होता है rebel? अब जब सबसे पहले हम कोई भी पोएम पढ़ते हैं तो उस पोएम में जो भी उसका टाइटल है, we should know the meaning of that title. तो टाइटल है rebel, और rebel का मतलब होता है those persons who think in opposite manner of the ordinary person. जैसे भी एक साधारण मनुष्य सोच रहा है उससे बिल्कुल अपोजिट तरीके से सोचेगा। आप कहेंगे दिन, वो कहेगा रात, ठीक है। आप कहेंगे अंदर रहो, वो कहेगा बाहर निकलो। तो इस तरीके से उसका दिमाग जो होता है वो अलग ही डायरेक्शन में चल रहा होता है। तो उसकी ही ये पोम है और बड़ी इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट पोम है। चलिए डिस्कस करते हैं। Do you know anyone who always disagrees with you or your friends or like to do the opposite of what everyone thinks they should do? आपकी लाइफ में भी ऐसा कोई पर्सन होगा यहाँ घर में या क्लास में या आपके नेबरहुड में कि जैसे आप बोलते हैं वैसे ही वो डिसएग्री हो जाता है, यानी कि आप जो कहेंगे वो उसे नहीं मानना, ठीक है। Think of a word to describe such a person. ऐसे लोगों को आप कैसे एक वर्ड में डिस्क्राइब कर सकते हो? Very simple, you can say the rebel. Discuss with your partner some of the things such a person generally does. ऐसे लोग क्या-क्या चीज़ें करते हैं वो बताते हैं। चलिए now read the poem. हम चार चार लाइंस के ग्रुप बना करके चलेंगे। एक थीम एक चार लाइन में मिलेगी आपको, दूसरी थीम दूसरी चार लाइंस में मिलेगी। तो इस तरीके से चार चार लाइन का इन्होंने ग्रुप बनाया हुआ है। When everybody has short hair, the rebel lets his hair grow long. When everybody has long hair, the rebel cuts his hair short. देखिए, जब सब कहते हैं कि लॉन्ग शॉर्ट हेयर होने चाहिए, सबके शॉर्ट हेयर हैं, तो rebel कहेगा कि बाल को बढ़ाना चाहिए। और जब एवरीबडी हैज़ लॉन्ग हेयर, सबके बड़े-बड़े बाल होते हैं, तो वो अपने बाल कटवा के आ जाता है। When everybody talks during the lesson, the rebel doesn't say a word. जब लेसन चल रहा है, टीचर लेसन पढ़ा रही है क्लास में, सब बातें कर रहे हैं, कोई ऐसा टॉपिक जिसमें मैडम ने कहा है कि बात करो, ऐसा नहीं कि आपको भी बात करनी चाहिए। The teacher asked to say something, उस टाइम rebel क्या बोलेगा? कुछ भी नहीं, not a single word, बिल्कुल चुप रहेगा। When nobody talks during the lesson, the rebel creates a disturbance. और जब टीचर ये कहती है कि अब लेसन पढ़ा रही हूँ, किसी की आवाज़ नहीं आनी चाहिए, सारे बच्चे चुप हैं, they are not talking, but rebel क्या करेगा वहाँ पे? डिस्टर्बेंस क्रिएट कर देगा, है ना। When everybody wears a uniform, the rebel dresses in fantastic clothes. When everybody wears fantastic clothes, the rebel dresses soberly.
क्या मतलब हुआ? टीचर ने बोला कि यूनिफॉर्म में आओ स्कूल में, तो वो सिविल ड्रेस पहन के जाएगा, बढ़िया चमकीले धमकीले कपड़े पहन के जाएगा। और जब टीचर कहती है कि सब जो हैं वो फैंटास्टिक क्लोथ्स में आओ, जैसे कि आज पार्टी है, आप फैंटास्टिक क्लोथ्स यानी कि अपनी सिविल ड्रेस पहनो, कुछ भी पहनो, उसके अकॉर्डिंग आओ, लेकिन रेबल जो क्या करेगा, ड्रेस इज सोबरली, बिल्कुल सोबर कपड़े पहन के आएगा, असल में तो वो यूनिफॉर्म में ही आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से वो क्या है, अब डिफरेंट माइंड चल रहा है कि नहीं चल रहा है, सब एक डायरेक्शन में जा रहे हैं, वो अलग डायरेक्शन में अपने घोड़े दौड़ा रहा है। In the company of dog lovers the rebel expresses a preference for cats. In the company of cat lovers the rebel puts in a good word for dogs. सब जो हैं वहाँ पे डॉग लवर्स हैं, लेकिन वो कैट को प्रेफर करेगा, वो बताएगा कि कैट क्यों हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, क्यों रखनी चाहिए, ठीक है। और जब हमारे पास सारे ही कैट लवर्स हैं तो वो डॉग्स के बारे में अच्छे वर्ड्स बताना शुरू कर देगा, आपको बताएगा कि डॉग होना चाहिए आपके पास एज अ पेट एनिमल, है ना, और क्यों होना चाहिए विद एडवांटेजेस वो आपको एक्सप्लेन कर देगा। When everybody is praising the sun, the rebel remarks on the need for rain. When everybody is greeting the rain, the rebel regrets the absence of sun. देखिए यहाँ पर भी बिल्कुल अपोजिट माइंड हुआ, उल्टा ही दिमाग चल रहा है कि सब कहते हैं कि आज जैसे धूप निकल गई बहुत अच्छा हुआ, प्रेजिंग द सन, इसका मतलब क्या हुआ, जैसे कि विंटर्स होती हैं, सब कहते हैं कि आज धूप निकल गई तो अच्छा हुआ, लेकिन उस टाइम रेबल क्या बोलेगा कि आज तो रेन आनी चाहिए थी। और when everybody is greeting the rain, और सब जब सावन का महीना है, सब खुश हैं, रेन आ रही है, सब मस्ती कर रहे हैं, मज़े कर रहे हैं, पकोड़े शकोड़े खा रहे हैं, लेकिन रेबल जो है रिग्रेट्स करता है। रिग्रेट मतलब, अ, अ, पछतावा करना होता है एक किस्म से, अ, रोना, रोता है अपना द एब्सेंस ऑफ सन, कि सन क्यों नहीं निकला, अब रेन जो है रुक जानी चाहिए इन द सेंस, ठीक है। When everybody goes to the meeting the rebel stays at home and reads a book. जब हर, हर कोई मीटिंग में जा रहा होता है तो रेबल घर पे रुकता है और स्टोरी बुक पढ़ता है, जो भी बुक पढ़ रहा है, नॉवल पढ़ रहा है, स्टोरी बुक पढ़ रहा है, लेकिन वो पढ़ता है। लेकिन when everybody stays at home and reads a book the rebel goes to the meeting. और जब सारे घर पे बैठ के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो उस टाइम उसको मीटिंग में जाना ज़रूरी है। When everybody says yes please, the rebel says no thank you. सब कह रहे हैं येस प्लीज़, मतलब कि कोई भी किसी भी चीज़ का वेलकम कर रहा है, कोई चीज़ आने दो, करने दो, उस टाइम वो बोलेगा कि मैं तो नहीं करूँगा, no thank you. And when everybody says no thank you, then rebel says yes please. और कोई ऐसा टास्क जो कहते हैं कि नहीं करना, नहीं करना, रेबल कहेगा मैं तो करूँगा, ठीक है। देन ही सेज, क्या कहता है वह, yes please. It is very good that we have rebels. ये बहुत अच्छी बात है कि हमें, हमारे पास जो है रेबल्स हैं। You may not find it very good to be one. लेकिन अगर आपको कहा जाए कि आप रेबल बनिए तो हमारे में से कोई भी रेडी नहीं होगा। You may not find it very good to be one. लेकिन आप जो है अपने लिए बनना पसंद नहीं करेंगे। हालाँकि रेबल्स जो होते हैं बुरे नहीं होते हैं, यहाँ पे एक चीज़ आप दिमाग में बिठा लीजिए, माइंड अपोजिट दिखाई ज़रूर है, लेकिन कहीं पर भी ये नहीं कहा कि वो गलत होते हैं सोसाइटी के लिए या आपके घर के लिए या आपके स्कूल के लिए। वो क्या होते हैं, उनका एक तरह का माइंड होता है, माइंड सेटअप होता है, वो उसी के अकॉर्डिंग बिहेव करते हैं। So it's very good that we have rebels. अब इस लाइन का बहुत ही अच्छा मीनिंग है कि हमारे लिए अच्छा है कि ये हैं हमारी सोसाइटी में, क्योंकि यही तो हैं वो लोग जो बदलाव लाते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं आपके पास। सती प्रथा बंद हुई तो रेबल्स की वजह से हुई, ठीक है, चाइल्ड मैरिज बंद हुई तो रेबल्स की वजह से हुई है, ठीक है, देश आज़ाद हुआ है तब भी रेबल्स की वजह से हुआ है। तो ये बात मत सोचो कि रेबल्स जो हैं वो बुरे होते हैं, तो रेबल्स हैं हमारी सोसाइटी में, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको कहा जाएगा तो आप बिल्कुल भी इसके लिए रेडी नहीं होंगे। तो who is the poet of these lines, means this poem, D J Enright. So अगर हम आंसर्स की बात करें यहाँ पे तो बहुत ईजी से क्वेश्चंस बनते हैं कि if someone doesn't wear a uniform to school what do, ये आप कर लीजिएगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, अगर आपके पास बुक है तो बहुत ही अच्छी बात है। आप बैक एक्सरसाइज को जरूर होल्ड करके रखिएगा, क्योंकि बैक एक्सरसाइज से भी डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। तो ये हो गया कि अगर वो यूनिफॉर्म करेगा तो वो किस में आएगा, फैंटास्टिक क्लोथ्स में। क्लियर स्काई होगा तो उसको क्या चाहिए, रेन चाहिए, है ना। क्लियर स्काई मीन्स सन हो गया ना, विदाउट वाटर तो सन होगा, तो इसलिए हमारे पास वहाँ पे रेन चाहिए। डॉग अगर हमारे पास प्रेफर कर रहे हैं तो वो कैट को प्रेफर करेगा। गुड क्यों है मैंने आपको बता दिया। Why is not good to be a rebel oneself, क्यों नहीं बनना चाहते, क्योंकि हमें ऑब्स्टेकल्स का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। अगर हम रेबल बनते भी हैं तो हमें क्या फेस करना पड़ेगा, हमें नाराज़गी फेस करनी पड़ेगी लोगों की, ताने झेलने पड़ेंगे, ऑब्स्टेकल्स आएंगी, ट्रबल्स आएंगी, ठीक है, हो सकता है पैसा भी लगे वहाँ पे। तो मतलब ये चीज़ हो गया कि why it is not good to be a rebel oneself, है ना। तो क्यों नहीं बनना चाहते, एक सोसाइटी के दिमाग में एक अलग ही परसेप्शन बन जाती है फिर उस इंसान के लिए, और उसको उस दूसरी ही नज़र से फिर देखा जाता है कि ही इज़ नॉट गुड, तो इसलिए हर कोई बनना नहीं चाहता। Would you like to be a rebel, if yes why, it's all up to you, आप बनना चाहते हैं या नहीं बनना चाहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि एंटोनियम बताइए, ऑपोजिट्स बताइए। मैं फटाफट से बता देती हूँ। जैसे लॉन्ग का शॉर्ट, ग्रो का कट आ जाएगा। अकॉर्डिंग टू पोम आपको लिखना है। क्वाइटनेस का डिस्टर्बेंस आ जाएगा, सोबर का फैंटास्टिक और लॉस्ट का फाउंड आ जाएगा, ठीक है। ये कर लीजिएगा। और इसी के अकॉर्डिंग ये आपका थर्ड क्वेश्चन भी यही दिया हुआ है कि आप उसका अपोजिट करके बताइए। चलिए अब डिस्कस करते हैं इसके कुछ key points.
The rebel हमारे पास पोएम हो गई और इनके जो राइटर हैं, पोएट हैं, डीजे एन राइट हैं। थीम क्या है? The poem shows the behaviour of rebels who oppose everything done by an ordinary person. ये मैंने आपको बता दिया कि जो भी ऑर्डिनरी पर्सन, साधारण आदमी करता है, उसके बिल्कुल अपोजिट बिहेवियर होता है इनका। Rebels are an important part of our life, they help us to see the things in a different way. अलग तरीके से देखने का नज़रिया जो बनता है ये इन्हीं की सोच की वजह से बनता है। Without them life will become monotonous and dull. और इनके बिना लाइफ जो है बिल्कुल मोनोटोनस हो जाएगी, नीरस हो जाएगी, डल हो जाएगी। ठीक है, अभी मैं और आगे इसका बताती हूँ। राइम स्कीम क्या है, देखिए अगर हम बात करें चार चार लाइंस के हिसाब से ही तो इरेगुलर राइम स्कीम है, क्योंकि देखो लास्ट का जो वर्ड अगर रिपीट हो रहा है, फर्स्ट वर्ड जो था when everybody has short hair, उसके बाद when everybody has long hair, तो इस तरीके से आप इसकी राइम स्कीम लास्ट के वर्ड के साथ ऐसे नहीं निकाल पाएंगे, लॉन्ग एंड शॉर्ट की भी नहीं बनती, तो इरेगुलर राइम स्कीम जो है इसकी जाती है हमारे पास। नेक्स्ट हम बात करते हैं पोएटिक डिवाइसेस की। रेपिटेशन इसके अंदर है, एवरीबडी हैज़, एवरीबडी हैज़ जैसे वो बोलता है ना उसके अंदर, एवरीबडी टॉक्स, ठीक है, nobody talks, everybody wears, everybody wears आते हैं ये इसके अंदर। आप जब पोम को दोबारा पढ़ेंगे तो आपको और भी अच्छे से पता चल जाएगा। कंपनी ऑफ, कंपनी ऑफ बोलते हैं, तो इस तरीके से क्या हुआ, रेपिटेशन तो इसके अंदर है नो डाउट। Then आता है एलिट्रेशन। एलिट्रेशन का मतलब आपको पहले पता है होना चाहिए कि अगर हमारे पास इनिशियल वर्ड जो है, इनिशियल कॉन्सोनेंट जो है, अगर वो रिपीट हो रहा है तो उसके अंदर क्या रहता है, एलिट्रेशन रहता है। ये दो तरह के हैं, कॉन्सोनेंस एंड एसोनेंस। कॉन्सोनेंस में आपका, अ, आते हैं, अ, वोवल्स के दूसरे क्या होते हैं, अ, व्यंजन जिनको कहते हैं, ठीक है, तो वो हमारे पास रहेंगे, और दूसरे एजोनेंस में हमारे पास स्वर रहते हैं, वोवल्स के लिए रहता है रेपिटेशन, ठीक है। कॉन्सोनेंस ही हो गया, देखो कितना दिमाग खराब हो जाता है कभी कभी। कॉन्सोनेंस अगर रिपीट हो रही है तो कॉन्सोनेंस, और वोवल्स अगर रिपीट हो रही है तो assonance. His hair, dresses in fantastic clothes और गुड वर्ड्स। अब देखो ड्रेसेस इन फैंटास्टिक क्लोथ्स, अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो, अम, एस की जो साउंड है हमारे पास वो रिपीट हो रही है, एस। अब देखो इसमें हमारे पास आया एस, और फैंटास्टिक में एस आ रहा है, क्लोथ्स में एस आ रहा है, तो यहाँ पे हमारे पास कॉन्सोनेंस जाएगा, ठीक है। Good words for dogs, good words में क्या हो गया, यहाँ पे भी ओ की साउंड है, यहाँ पे ओ की साउंड है, यहाँ ओ की साउंड है, यहाँ ओ की साउंड है, तो ये ए ई आई ओ यू में आ रहा है, तो ये हमारे पास एजोनेंस हो गया। ये बातें बहुत ज़रूरी याद रख लेना, नेक्स्ट वीडियो में मैं इनको थोड़ा सेपरेटली करके बता दूंगी आपको। ये हमारे पास क्या है, इसके अंदर कॉन्सोनेंस आ रहा था, किसकी वजह से, एस की रेपिटेशन हो रही थी। विद इन द वर्ड भी होती है तब भी हमारे पास क्या होता है, कॉन्सोनेंस होता है, और अगर हमारे पास within the word sound repeat हो रही है वोवल्स की तो वो एजोनेंस होता है। यहाँ पे क्या है, Rebel रिमार्क्स में आर आर रिपीट हो रहा है तो आप सीधा एलिट्रेशन बोल सकते हैं, और Rebel रिग्रेट्स में हमारे पास आर आर रिपीट हो रहा है, इसलिए हमारे पास यहाँ पे भी क्या हो गया, एलिट्रेशन हो गया।
ठीक है, अब नेक्स्ट हमारे पास एक और इसमें जो है डिवाइस है, क्या है, एपिफोरा। एपिफोरा में हमारे पास क्या होता है कि कोई भी एक ऐसा सेंटेंस या जैसे हम कहते हैं ना कि फ्रेज जो है रिपीट हो रहा होता है बिल्कुल नेक्स्ट लाइन में, ठीक है, तो वहाँ पे एपिफोरा होता है। The second and the third lines ending with the same phrase, same phrase के साथ जो है वो समअप हो रही है। मैं आपको पोएम दिखाती हूँ, फिर आपको समझ आएगा। अब देखिए ये जो हमारे पास लाइन्स है ना, the rebel dresses in fantastic clothes when everybody wears fantastic clothes, तो इन दोनों में हमारे पास क्या हुआ, ये फ्रेज रिपीट हो रहा है ना, फैंटेस्टिक क्लोथ्स फैंटेस्टिक क्लोथ्स, तो इसीलिए हमारे पास वहाँ पे क्या हो गया, एपिफोरा हो गया, एपिफोरा। ठीक है, अगर हमारे पास क्या होता है, स्टार्टिंग में रेपिटेशन होती है एक लाइन से दूसरी लाइन में, जस्ट आफ्टर द लाइन, है ना, तो वहाँ पे एनाफोरा हो जाता है, A N A P H O R A, ठीक है, एनाफोरा। तो इस वजह से हमारे पास ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, एनाफोरा और एपिफोरा में क्या डिफरेंस होता है। यहाँ पर मैंने इसको शो भी कर दिया है, अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो कि एनाफोरा क्या है, अपोजिट ऑफ एनाफोरा क्या होगा, repetition of words of the beginning of neighbouring clauses, ठीक है, तो वो एपिफोरा हो गया और ये एनाफोरा का अपोजिट है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे एक्सप्लेन भी कर दिया। तो चलिए, आपको वीडियोस कैसी लगती हैं आप हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप हमें कहीं से भी कोई रिप्लाई कर रहे हैं, हमें एंगेजमेंट दिखाते हैं आपके साथ, तो बहुत अच्छा लगता है। इसी तरीके से अपना प्यार हमारे साथ बांटते रहिएगा। Thank you very much.